साथ हिम्मत बर्डर नहीं होना चाहिए बोज नहीं है यह आइडिया के तुम्हें उस वख्त क्यों नीं बताई जब तुम्हारे साथ हुआ था अच्छा अगर और गाम पे हर जंगा पे हिम्मते दिखाते रहें और यह हिम्मती होने का बोज हमारे ना सर पर रखिये और ना ही हमारी परिभाशा हिम्मतों से होनी चाहिए खासकर जो लोग हाश्ये पर खड़े तुम मसलमान और तो तुमने हिम्मत क्यों नहीं दिखाई तुम दले तो हिम्मत के उपर और ये आइडिया के हमारी हिम्मतें जो हैं वो हमें विरासतों में मिली हैं और ऐसा नहीं है कि इस ओवरनाइट आइड़ आइडिया और स्ट्रेंथ इचाम डाउं टू आस तारीख से हमारे पास आई है यह तो हिम्मत के उपर है है जमाने में देखो महबत हमी से के है इश्क करने की हिम्मत हमी से है पलकों पे अपनी फलक को उठाए है पलकों पे अपनी फलक को उठाए हतेली पे हम जहां को सजाए के सूरज को मिलती है शिद्दत हमी से के सूरज को मिलती है शिद्दत हमी से सितारों की रोशनी और सर्वत हमी से सितारों की रोशनी और सर्वत हमी से चोड़ी छातियों को मुसीबत हमी से है जमाने में देखो महबत हमी से है खेतों को हमने पसीनों से सीचा सजोया है हमने जहत का दरीचा जमीनों में पैदा वरी है हमी से पल्लू से मेरे पर्चम बने हैं ये बैनर लगे हैं ये जंडे गडे हैं पल्लू से मेरे ये पर्चम बने हैं ये बैनर लगे हैं ये जंडे गडे हैं कि नारों में आती है ताकत हमी से कि नारों में आती है ताकत हमी से सर्फ फरोशी को मिलती है हिम्मत हमी से ये सरहत को नांग जाने का दम भी ये किस्ते कहानी बनाने का दम भी कभी पहाडों से बनने की हिम्मत कभी पहाडों से बनने की हिम्मत कभी बादलों में उरते जाने की हिम्मत कभी हसने ठहाकों की हिम्मत कभी यू सिमत सो जाने की हिम्मत लहर की मचलो सकूत दर्या कभी घरों से भाग जाने की हिम्मत कभी हुक्मरानों से सवालों की हिम्मत कभी मुंडेरों से इश्क करने की हिम्मत कभी मरकजे किस्से जिल्लत वो फैक्टरियों में कड़ी मेरी महनत कंस्ट्रक्शन साइट्स पे पसीने का बहना मीलो दूर से पानी का लाना वो बाहर का जिम्मा वो घर की जरूरत सरे चौराहा मेरी मबाशिरत तिकी है कंधों पे मेरे ही मिल्लत है हमी से सवालों का जजबा जवाबों की हिम्मत अरे महज इनसान होने की हिम्मत महज इनसान होने की हिम्मत रेवडी में स्कूल खड़ा करने की जुर्रत फिलिस्ती में महज जीने की हिम्मत और नागलाइन में हो हो पे सवाल इरान में होता धमाल सुन लो खबरदार हमारी हिम्मतों ने शीश महलों को गिराया है हमारे वजूद ने मनूस मृतियों को जलाया है हमारे वजूद ने मनूस मृतियों को जलाया है हमने कल को आज ही सवारा है हमारी हिम्मतों से उबलता फवारा है हमारी हिम्मतों का ही तारीख को सहारा है तारीख में ऐसी तारीखें बार-बार आई हैं जब औरत में हिम्मतें लिखाई हैं नहीं तुम्हारी खोकली हिम्मत नहीं हमारी हिम्मत तुमसे बहुत ज़िडा है and the idea of strength that we are carrying is very different from the already established masculine idea of strength it is very different हमारी strength जंग में नहीं है नहीं, तुम्हारी जैसी खोकली हिम्मत नहीं हमारी हिम्मत तुमसे बहुत जिदा है ये एक नई शुरुवात की सदा है नहीं है खुद्रत को नोचने की गायल खुद्रत बचाने की हिम्मत नहीं जुल्म ढ़ाने का जजबा है इसमें मजलूम साथी की साथी है हिम्मत जंग गोली और बारूद से बरक्स ये महबत अमन शान्ती की है हिम्मत मिली है विरासत में and we haven't got it ourselves मिली है विरासत में हमको ये हिम्मत जहन में है बसती और रुह में है पलती कलम की मेरे लिखावट में दिखती है सदियों से तैयार मजमुआ हिम्मत यजीदियत की जवाब जैनब की हिम्मत जातिवाद से उलचती सावितरी की हिम्मत फत्वों के खिलाफ शाहबानों की हिम्मत डेल्टा की हिम्मत वसोनी की हिम्मत कि कानून तोरती मैरी रॉय की हिम्मत दर्सगाह चलाती सबा की हिम्मत हिम्मत ये संगी फिरंगी आमीन फिरंगी महल हमसे हैं डरते मैस्कुलिन पुलिटिक्स उकार फेकने की हिम्मत तुम्हारी बाइनरी से पड़े सतरंगी बेशरम हिम्मत सातिमा की लिखी किताबों की हिम्मत हिजाब पहनने की उतार फेकने की हिम्मत कविता की हिम्मत मेरे गानों की हिम्मत वो तेज तर्रार जबानों की हिम्मत वो तेज तर्रार जबानों की हिम्मत वो रानी की हिम्मत वो दासी की हिम्मत वो खुशी की जुर्ट उदासी की हिम्मत कि सारे जहां को हमी से हिम्मत मेरी रूँ से निचुड कर जहन से घुल कर जबा की रवानी से परवान चढ़ कर ये हिम्मत हमारी तारीखी बहुत है हम औरतों ने अपनी हिम्मतों को बकसों में भर कर आगे पीड़ी दर पीड़ी बढ़ाया है कुंद जहनियत उखार फेकने की हिम्मत हमी से हिम्मत हमी से हमारी ये हिम्मत नहीं कोई मेरी ये जिम्मधारी ये हिम्मत, जरूरी नहीं हम दिखाएं ये हिम्मत, नहीं है ये हिम्मत हमारा पेमाना, नहीं है ये हिम्मत हमारा पेमाना, ये हिम्मत का तमगा हमें ना पेनाना, ये हिम्मत का तमगा हमें ना पेनाना, कभी हम सड़क पे जाएं तो हिम्मत, कभी हम सड़क पे जाए तो हिम्मत अगर हम घर में रह जाए तो हिम्मत ये हिम्मत हमारी हमी से है हिम्मत बहुत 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 शिक्राइब Can we have a big round of applause, a bigger round of applause? I think that was really, really powerful. Thank you so much, Sabika. I know you all have been here for a very long time and I hope this event today, Position of Strength, was fruitful for all of you and I hope all of us got to learn a little bit more than we already know about gender-based violence, about the issues that we're talking about, about the intersectionality of the issue. To close the event, I would like to call Colin Crowell, who's the head of public policy and government at Twitter Global and I would love if Colin could also give us a larger global perspective towards how Twitter looks at this issue. Thank you very much. Thank you, Anshul, and thank you, Youth Kiwaz, for being such a great partner with us today. As Mahima indicated at the beginning, we've done Position of Strength events in many markets and we've done several here in India as well. And one of the things that came up in one of the questions was, how do we think about this from a perspective of driving impact? And so it started as a Twitter program to talk about Twitter's safety rules, the safety tools that we have available for users, so that we would marry that with a program around women's empowerment, so that women would tweet from a position of confidence and a position of strength. And what we now know, after doing several of these in markets around the world, is that the perspective on this doesn't vary tremendously from market to market. There are unique circumstances, of course, in every market, but the global phenomenon that we saw with the Me Too movement, I think, touches a chord around how many of these issues play out. And so I come from a perspective, flying in from Washington, where the local context for me may not be the same as the lived experience of many of you here. But I do think that we've been in a situation where we now have a day where, having spoken about a lot of the problems and challenges, and there's no doubt that there are problems and challenges, and we gather on the eve of International Women's Day to talk about them, is to also take stock of the progress made and the terrain that we've traversed. Because I was here two and a half years ago, when we did a position of strength event, and this one is very different. And Mahima touched on this a little bit. And the fact that we have grown and diversified some of the perspectives on this, that we have a hashtag that we use around the world, but that we now have localized and have a Hindi hashtag for position of strength, not only feels noble, but frankly, at this point, necessary. And I think that's a wonderful migratory path that this event has taken here. Because when you have such a wildly open platform, like Twitter, where historically marginalized voices, historically less powerful voices, can be put on equal footing with some of the most powerful, entrenched, controlling voices of yesteryear, and they can break through in the local, the national, and global media mix to be heard, that's what this is all about. And it's about making sure that those voices, and particularly the voices of half of the population, are present. Their voices are unique. These are voices that we cherish and want to have on Twitter in droves, because those perspectives help to enlighten and help to advance societies and move them forward. And that's true for India, and it's true for the United States, and it's true for countless other societies around the world. And so we're delighted that you've all been here. You've been a wonderful audience. I want to thank Anshul again and Yuth Kiowaz for the event. But to think about the progress that we've made over time and some of the benchmarks, just reflect on the amazing women you heard from today. And so, you know, for me, seeing and hearing and understanding these perspectives is inspiring. It's reassuring. It's daunting what challenges have been identified. But at the same time, even somebody like me who's coming in who didn't understand 90% of what the spoken word poetry conveyed, I definitely felt the passion behind it. And that can be understood irrespective of the particular idiom that it's being uttered in. So can we get another round of applause for our panelists and presenters? Thank you. And I would be remiss and the worst boss in the history of the world if I didn't particularly call out Mahima Kahl for her wonderful work on this initiative and this event. So thank you, Mahima. He does a wonderful job for us here at Twitter India and makes me look good back with the higher-ups. So I had the distinct wisdom of hiring her. And so I get tremendous credit for that around the company. So again, thank you all. I appreciate it. Thank you for your time and your attention and your participation. Thanks. Thank you so much, Colin. And just, you know, before you all leave, we have snacks for everyone. There's tea, coffee, juices. I know many of you are hungry. Some of you were also discussing at the back, and we'll be serving it now for all of you. But just a very important plug from my side. You know, I started Youth Ki Awas 10 years ago. And since then, the idea has been that people like us and many more people use it as their own platform to talk about issues that we really, really feel passionately for, that we strongly believe are not being picked up by the mainstream traditional media, that are missing from our day-to-day narratives. So I would request you all to go to Youth Ki Awas, write about what you thought about today's event, good, bad, whatever it was. We would love to have it on the platform. We'd love to work more closely with you, bring out more issues, give us feedback, tell us how this event can be better, tell us how we can do many more events, you know, a lot better. And we'll, of course, be in touch. There is the Youth Ki Awas Summit coming up really soon in September. So we'll let you know about that as well. And thank you so much for coming today. Please do have the snacks, as many of you have been waiting for that. Thank you.